आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ Classes के यूट्यूब चैनल पर। हाँ जी, थंबनेल बिल्कुल सही पड़ा। अगर ITC आपने ले लिया ज़्यादा गलती से भी तो आपका REGISTRATION CANCEL हो जाएगा। ऐसा नोटिस आया है, लॉ में लिखा हो या ना लिखा हो, लेकिन उन्होंने तो नोटिस भेज दिया। अब हम यहाँ पर देखते हैं क्या यह नोटिस सही है या गलत है। मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा कि लॉ में ये बात कहाँ पर लिखी गई है। जरा इस नोटिस को ध्यान से देखिएगा। ये नोटिस आया है 19 तारीख को और इन्होंने भेजा है show cause notice for cancellation of REGISTRATION। इस क्लाइंट की क्या गलती है वो भी मैं आपको बताऊंगा और ये नोटिस का रिप्लाई कैसे देना ये भी मैं आपको बताऊंगा। आपने कैंसिलेशन ऑफ REGISTRATION के बहुत सारे नोटिस देखे होंगे, लेकिन ऐसा नोटिस नहीं देखा होगा। ये मेरा दावा है क्योंकि ये नया तरह का नोटिस है। क्या है इसमें नया, इस बात को जरा समझना। इन्होंने लिखा है, इन्होंने लिखा है इशू एनी इनवॉइस और बिल विदाउट सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विस, कि अगर आप कोई भी बिल इशू कर देते हो जिसमें आपने सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विस नहीं करा है, सिर्फ बिल इशू करे तो हम आपका REGISTRATION CANCEL कर देंगे। ये वाली बात लॉ में लिखी गई है, हमें इससे कोई आपत्ति नहीं है। लेकिन आगे ये क्या कहते हैं, आगे क्या कहते हैं, there under leading to wrongful availment और utilization of input tax credit, कि अगर आपने कोई भी, अगर आपने कोई भी ITC लिया गलती से या उसे यूटिलाइज करा, ठीक है ना, या रिफंड ऑफ टैक्स हुआ, तब भी हम आपका REGISTRATION CANCEL कर देंगे। अब यहां पर यह बात समझनी है कि डिपार्टमेंट क्या कहना चाहता है असेसी को कि भाई कपिल जैन, तुमने बिल इशू करे हैं फेक, इस वजह से सामने वाले ने ITC लिया है तो हम आपका REGISTRATION CANCEL कर रहे हैं। या इसका मतलब डिपार्टमेंट ये कहना चाहता है कि कपिल जैन, तुमने जो ITC लिया है वो तुमने ज्यादा ले लिया है या ज्यादा यूटिलाइज कर लिया है, तो हम आपका REGISTRATION CANCEL करेंगे। तो इस लाइन को आपको दोबारा पढ़ना है क्योंकि इस लाइन से दो इंटरप्रिटेशन निकलकर आ रही है। यहां पर एक बात तो ये आ रही है कि भाई तुमने इनवॉइस इशू करे जिसकी वजह से, जिसकी वजह से सामने वाले ने गलत ITC क्लेम करा, तो हम तुम्हारा REGISTRATION CANCEL कर देंगे। अगर आप डिपार्टमेंट ये बात कहते हो तो ये बात तो ठीक है कि अगर मैं सप्लायर हूं और अगर मैंने फेक इनवॉइसिंग करी है तो रूल जो है हमारा रूल 21, जरा ध्यान से पढ़िएगा, आप रूल 21 के अंदर REGISTRATION CANCEL कर सकते हो, क्योंकि रूल 21 ने कहा है कि इन इन केसेस में REGISTRATION CANCEL हो जाएगा।
अगर मैं फेक इनवॉइसेस देता हूं, मतलब इनवॉइसेस देता हूं विदाउट सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विस, तो ये बात तो लॉ के अंदर लिखी है। लेकिन अगर मैं ITC ज्यादा लेता हूं तो ऐसी बात ना तो रूल 21 में लिखी, ना ही सेक्शन 29(2 में लिखी। तो अगर आपके इस नोटिस से कोई ये इंटरप्रिटेशन निकाल ले कि भाई हमने रॉन्ग ITC ले लिया या रॉन्ग ITC यूटिलाइज कर लिया या गलत हमने रिफंड ऑफ टैक्स ले लिया, तो भी आप हमारा REGISTRATION CANCEL कर दोगे, तो ये बात आपकी सही नहीं होगी, ठीक है ना, क्योंकि ऐसा लॉ में कहीं नहीं लिखा है। लेकिन इस नोटिस से ये बात बहुत ज़्यादा क्लियर है कि अगर आप ITC गलत ले लोगे या ज़्यादा ले लोगे तो आपके REGISTRATION CANCEL हो सकते हैं, लेकिन उसके लिए पहले सेक्शन को चेंज करना पड़ेगा या रूल्स के अंदर ये बात लिखनी पड़ेगी। अभी तक जितने मैंने रूल्स पढ़े हैं उसमें ऐसी कोई बात नहीं आई है कि अगर आप ITC ज़्यादा ले लेते हो तो आपका REGISTRATION CANCEL हो जाएगा, ऐसा कहीं पर भी अभी रूल्स में नहीं लिखा। अगर आपने ऐसा कहीं पढ़ा है तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना। तो इस लाइन को अगर मैं लॉ के साथ पढ़ता हूं तो इसका क्रक्स ये निकल कर आता है कि आपने इनवॉइस इशू करा कपिल जैन, जिसकी वजह से जिसकी वजह से सामने वाले ने रॉन्गफुल ITC लिया और यूटिलाइज करा या रिफंड ऑफ टैक्स लिया, इसलिए हम आपका REGISTRATION CANCEL कर रहे हैं। लेकिन अगर इस बात का मीनिंग ये निकलता है कि कपिल जैन तुमने ITC ज्यादा लिया तो हम तुम्हारा, या रॉन्गली ITC ज्यादा लिया तो हम तुम्हारा REGISTRATION CANCEL कर रहे हैं, तो इसके लिए भैया आपको पहले लॉ में रूल्स में चेंज करना पड़ेगा, तभी आप ऐसा कर सकते हो। अब मेरी ये रिक्वेस्ट है डिपार्टमेंट ऑफिसर से, मेरी हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट है कि भैया ऐसे नोटिस जब आप भेजते हो ना तो क्लाइंट बड़ा परेशान हो जाता है, प्रोफेशनल बड़ा परेशान हो जाता है। क्यों परेशान हो जाता है? उसमें ये नहीं लिखा होता कि भाई हमने क्या वायलेशन करा, हमने ITC ज्यादा लिया या हमने कौन सा फेक बिल इशू करा। तो जब आप ये हम पर इल्जाम लगाते हो तो साथ में सबूत भी दो, साथ में सबूत भी दो कि हम इन इन बेसिस पर ये चीज कह रहे हैं। अब हम इसका रिप्लाई देंगे, अब हम रिप्लाई कैसे दें, ठीक है ना। हमने तो आज तक कोई फेक इनवॉइस दिया नहीं, इशू करा ना हमने ऐसे ITC लिया, तो हम तो यही रिप्लाई देंगे कि भैया हमने तो ऐसा कुछ नहीं करा, अगर आपके पास कोई एविडेंस है तो आप हमें बताओ कौन से बिलों पर आपको डाउट आ रहा है, कौन से इनपुट पर आपको डाउट आ रहा है। तो इसमें क्या हुआ, एक काम बढ़ गया, ठीक है ना। लेकिन अगर आप काम को कम करना चाहते हैं तो इसी के नीचे लिख देते आप कि भाई फलाना पार्टी से आपने ITC लिया और ये फेक ITC है, इस वजह से हमने नोटिस भेजा, या ये वाले बिल हमें ऐसा लगता है कि आपने फेक दिए हैं तो हम आपका REGISTRATION CANCEL कर रहे हैं। तो अगर आप ऐसे नोटिस आपके सामने आए तो रिप्लाई तो जरूर देना, डिपार्टमेंट से पूछ लेना। और भैया अगर आप ITC के लिए कह रहे हो तो मेरे हिसाब से गलत है, बाकी आप सब लोग मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना कि ऐसा हो सकता है या नहीं, डिपार्टमेंट का ये नोटिस कितना सही है कितना गलत है और इसकी इंटरप्रिटेशन आप कैसे निकालते हो जो लाइन इन्होंने लिखी है। और हाँ, मैं आपको बता दूं, दिसंबर जो हमारा मंथ का एडिशन है, हम कोशिश करेंगे आपको जल्दी से जल्दी देने की, बहुत जल्दी वो आपको मैगजीन मिल जाएगी 5 दिसंबर तक। हाँ, मेरी शादी 1 तारीख को है, लेकिन फिर भी मैं कोशिश करूंगा कि आपकी मैगजीन डिले ना हो। कोशिश करेंगे कि हम जल्दी से जल्दी उसे फाइनल कर ले। तो अगर अभी तक किसी ने हमारी मैगजीन सब्सक्राइब नहीं कराई, क्योंकि दिसंबर की मैगजीन बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, उसके अंदर जितनी नोटिफिकेशन सर्कुलर हमारे आए थे इस महीने में, सबको हमने ईजी लैंग्वेज में विद एग्जाम्पल्स कोशिश करिए आपको दे दें। तो अगर मैगजीन सब्सक्राइब नहीं करी है तो इस नंबर पर व्हाट्सअप करके मैगजीन सब्सक्राइब करा लेना। और अगर आपको फ्री सैंपल चाहिए, अगर आपको फ्री सैंपल चाहिए तो आप फ्री सैंपल भी ले सकते हैं इस मैगजीन का। सर जो हमारी ये नई रिटर्न्स आ रही है इसके लिए क्या है भैया, नई रिटर्न्स पर हमने लगभग 2.5 घंटे की वीडियो बनाकर अपने सारे पेन ड्राइव मेंबर्स को दे दी है। अगर किसी पेन ड्राइव मेंबर्स को नहीं मिली तो व्हाट्सअप करके वो ले ले, सबको ये हमने दे दी है। अगर अभी तक आपने मैगजीन या अभी तक आपने पेन ड्राइव परचेज नहीं करी है तो इस नंबर पर व्हाट्सअप करके फ़ोन करके परचेज कर ले, जिसमें आपको ये वाली 2.5 घंटे की वीडियो भी मिल जाए 100 घंटे के कोर्स के अलावा। अगले 6 महीने तक, अगले 12 महीने तक अपडेट्स हम देते रहेंगे। चलो, इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद करता हूँ। Thank you for watching.